हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे चैनल बाईसा किचन हिंदी में। और फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं हरे धनिए की चटनी। तो हरे धनिए की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे देखिए करीब 250 ग्राम धनिया लिया था और धनिए को मैंने बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। डंठल जो होते हैं इसके बड़े बड़े मोटे मोटे वो हटा दिए हैं इसके अंदर से और अभी धनिए को धो लेते हैं। तो यहाँ पे धनिए को धोने के बाद मैंने मिक्सी के जार में धनिए को इस तरह से यहाँ पे ऐड कर दिया है और धनिया ऐड करने के बाद में यहाँ ऐड करेंगे इसके अंदर हम दो मिर्ची ली थी जिनको इस तरह से दो टुकड़ों में कटिंग कर लिया है, हरी मिर्ची ऐड कर दी है। साथ ही यहाँ पे दो टमाटर की स्लाइस कटिंग करी हुई इस तरह से ऐड कर दी है। अदरक के दो टुकड़े ऐड किए हैं इसके अंदर, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाएगा चटनी के अंदर। और यहाँ पे अभी इसमें ऐड कर रहे हैं चार से पाँच लहसुन की कली। तो कोई भी चीज़ इसमें ज़्यादा ना ऐड करें आप चटनी के अंदर, लहसुन, टमाटर, हर एक चीज़ को थोड़ा मात्रा में ऐड करना है। नमक ऐड कर दिया मैंने हाफ टेबल स्पून, आप ले सकते हैं आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे ढक्कन लगा के बना लेते हैं इसका मिक्सी में पेस्ट। और यहाँ पे देखिए पेस्ट बन के तैयार है। और ये हरे धनिए की चटनी को अभी हम निकाल लेते हैं एक बाउल के अंदर, कटोरी के अंदर निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए कटोरी ले ली है, तो अभी मैं यहाँ निकाल लेती हूँ कटोरी के अंदर। और आप चाहें तो इस चटनी को तड़का भी लगा सकते हैं राई का, मगर ये ऐसे ही सिंपली अच्छी लगती है। आप इसको चटनी की तरह भी खा सकते हैं या फिर आप इसको सैंडविच के अंदर भी लगा के यूज़ में ले सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज के अंदर। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे अगली नेक्स्ट वीडियो रेसिपी में।